आईए सुनते हैं मम्ता कालिया जी की कहानी गुस्सा 51 साल की उम्र में वो अपनी 49 साल की पत्नी से दुखी होकर घर छोड़ कर चले गए जिस दिन वो घर छोड़ कर गए कई घंटों तक उनकी पत्नी को इस बात की आशंका भी नहीं हुई थी कि ये उनका अंतिम प्रस्थान है वो यही सोचती रही कि वो नुकड के होमियोपैत के यहां रोज की तरह अकबार पढ़ रहे होंगे या रेडियो सुन रहे होंगे फिर वो आदितन बढ़ बढ़ाने लगी कि उन्हें कोई फिक्र नहीं कि वो उनकी रोटी लिए क्या आधी रात तक बैठी रहेंगी कि वो यूँ चल देते हैं जैसे घर घर ना हो कोई सराय हो इसी जुझलाट और इंतजार में उसे भूग भी लगाई और उसने अपनी ठाली परोसली वैसे वो और इंतजार भी कर सकती थी पर इस तरह उसका अलग और पहले खा लेना पती के लिए एक धमकी थी जो वो खास नाराजी के वक्त पर देती थी फिर साथ खाने में उन लोगों की लडाई हो जाती थी लडाई की समय वो बिलकुल भूल जाती कि वो खाना खा रहे हैं और इस समय वो चुप रहे तो बहतर है वो अगला पिछला सब हुसाप चुकता करने के मूड में आ जाती वो चुप चाप सुनते रहते और आधा खाकर उठते उठते एक अचूक वार कर देते इसलिए तो तुम्हारे घर का कुटता तक तुम्हें छोड़ गया इस वाक्य के साथ साथ माया की बड़वडाहट शुरू हो जाती और घर में जहां तहां भी वो बैठे रहते ये वड़वडाहट एक जिद्धी मक्खी की तरह उनका पीछा करती वर्शों का पालतू उनका कालू उस दिन की मार के बाद वापिस नहीं आया हुआ ये कि माया ने पती का सफेद स्वेटर धोकर चटाई पर सुखने के लिए डाला और कालू उस पर पाउं धरता हुआ बरामदे में चला गया उसके पंजेजियों के त्यों मैले नक्षे की तरह स्वेटर पर छप गए जैसे ही माया को इस वारदात का पता चला वो वैशियों की तरह हाथ में लकडी लेकर कुट्टे की तलाश में घर में घूमने लगी आखिर उसने उसे तकहत के नीचे सुकी नीन लेते पाया फिर तो उसने कुट्टे को इतना मारा कि बाद में देर तक उसकी सांस फूली रही कुट्टा लंगडाता और रोता हुआ बाहर भाग गया और फिर इस गली में किसी ने उसे नहीं देखा पर माया को लगा इसमें उसका क्या कसूर आखिर कालू ने गलती की थी सजा तो उसे मिलनी ही चाहिए थी उसने ये थोड़े ही चाया था कि वो भाग जाए उसका खयाल था जिंदगी ने हमेशा उसके साथ अन्याय किया है उसके दोनों लड़के अपनी बीवियों और नौकरियों में मश्कूल थे उन्हें कभी खयाल ही नहीं आया था कि उनके माबाप अपना वक्त कैसे काटते होंगे कभी उन्हें जादा लिखते कि उनकी याद आ रही है तो वे एक मनी ओर्डर भेश देते उनकी बीवियां कभी उसे चिट्थी नहीं लिखती मानो वो उनकी कुछ लगती ही नहीं यही लड़कियां जब माया उन्हें पसंद करने गई थी उसकी तरफ आख उठा कर देखने में भी डरती थी अब एक ने उससे बिना पुछे अपने बाल कटवा लिये थे और दूसरी ने तीसरी बार लड़की पैदा कर दी थी यह सभी बाते माया को गुस्सा दिलाती थी पर इनसे भी जादा जिस बात पर उसका खून खौलता था वो था उसके पती का इन जात्तियों को मुस्कुरा कर नजर अंदास करना उनका एक समरपन प्रधान विक्तितु था और माया का आकरमन प्रधान पती को ना बेटों से शिकायत थी ना बेटों की बीवियों से वो अपनी तरफ से हर महीने उन्हें चिठ्ठी लिख दिया करते थे बिना ये हिसाब किये कि पिछली चिट्टी का जवाब आया की नहीं वो बच्चों से कोई अपेक्षा नहीं रखते थे बलकि वो अब भी यही सोचते थे कि उन्हें बच्चों के लिए कुछ न कुछ करते रहना चाहिए इसी चाओ में उन्होंने उस दिन माया से कह दिया कि अगले महिने उन्हें अपने पहले बीमे का जो 10,000 रुपया मिलेगा उसे वो दोनों बेटों में आधा आधा बाट देंगे आखिर 10 साल पहले उन्होंने ये बीमा इसी लिए कराया था कि बच्चों की पढ़ाई में इसकी जरुवत पढ़ सकती थी फिर वो सब काम उनकी तंखा से ही निकल गए ये पैसे जोड़े गए तो बच्चों के ही नाम से माया भड़क गई अच्छा, यहां सदावरत खुला है जो बाट देंगे, लुटा देंगे उनकी मेमे एक घंटे में बजार जाकर उड़ा देंगी मैं जानती हूँ कि मैंने कैसे पाई-पाई जोड़कर घर बनाया है हरत माही बीमे के लिए रुपे तो मैं ही देती थी बस जो है बच्चों में लुटा दो कभी मेरा भी सोचा है तुम्हारे बाद मेरा क्या होगा वो हसे, अरे भाई, अच्छी सद्वाएं तो यही मानती है कि पती के रहते रहते ही चल बसे माया में मजाक बदाश करने की शमता कभी भी नहीं थी और फिर ऐसे मजाक, वो चिल्लाई तुम तो ऐसे ही बच्चों के लिए करते करते मरखब जाओगे मैं कहां जाओंगी किसके सहारे जीऊंगी ये तुम्हारी बहुएं मुझे एक पंखा और दरी हाथ में देकर ना निकाल भार करें तो मेरा नाम बदल देना उन्होंने कहा नाम बदलने के लिए तम में तो होंगा ही नहीं तुम ही कोई अच्छा सा पंडित बुलवा कर नाम करन जंजकार करवा लेना माया का गुस्सा बढ़ता ही गया था गुस्से ही गुस्से में पहले उसने बरतन बटके फिर कुर्सियां एक सी दुसरी जगा घसीर डाली बाद में बेजरूरत सीली हुई लाल मर्च कूटने बैड गई ऐसे मौकों पर उसके पती की विनोत प्रियता सक्रिय हो जाती थी उन्होंने पासा कर कहा ये क्या आउखली में मुझे डाल कर कूट रही हो हाँ हाँ तुम्हे लो और लो शान्ती हो जाए तुम्हे कहते हुए उसने धनादन मूसल अपने सिर पर माननी शुरू कर दी अपने उस उन्मात का हैसास उससे थोड़ी देर बाद हुआ जब उसने पाया कि उसके सर में भयंकर पीड़ा है और उसका पती उसके आसपास कहीं नहीं है वो परास सिर पकड़कर बैढ गई उससे कुछ सोचा नहीं जा रहा था बहुत देर बाद उसने सिर पर ठंडा फानी राल दिया इससे दर्द और सूजन दोनों बढ़ गई बड़े कश्ट से उसने खाना बनाया और वो बैटी पती का इंतिजार कर रही थी इतना जगड़ा तो कई बार होता था पती थोड़ी देर को बाहर जाते आकर निशप्त खाना खाते और बाहर वाले कमरे में तक्त पर सो जाते पड़ोस के रेडियो से जब राश्टरगान सुनाए पड़ा तो माया को चिंता हुई इतनी दोर तो वो कभी नहीं करते थे होमियोपैद भी दस बजे दुकान बंद करके सोने चला जाता था उसने गली के लड़के को भेज कर दिखवाया होमियोपैद की दुकान बंद हो चुकी थी बलकि पिछवाडे उसके घर की सभी बतियां बन थी माया ने उस लड़के को गली के मोड तक दोड़ाया पर उसके पती का कोई चिंध नहीं मिला अब वो आकंचा से भरी पूजा के कमरे में गई और उसने भगवान की बड़ी तस्वीर के पीछे हाट डाल कर देखा उसका दिल धक से रह गया उनकी गुटका रामचरित मानस जिसका वो सुबह शाम पाट करते थे जगह पर नहीं थी माया को याद आया वो अकसर कहते थे देख लेना जिस दिन मैं तुम्हारी इस किच-किच से तंग आ गया तो बस उठा अपनी रामायन चला जाओंगा पीछे मुढकर भी नहीं देखूंगा एक बार वो उपर से नीचे तक काब गई और वहीं जमीन पर बैढ़ गई रात के इस अंधेरे में वो कहां जाए उन्हें ढूने पडोस में उसका किसी से खास मेल जोल नहीं था उसे ये भी समझ नहीं आया कि तलाश वो कहां और कैसे शुरू करे रात भर वो अपना दुखता सर पकड़े बैठी रही और बराबर सोचती रही कि सुबे तक उनका गुस्सा ठंडा हो जाएगा और मुँ अंधेरे दर्वाजे पर पहली हाट उन्हीं की होगी वो रोस की तरह धोती और अंगोचा लेकर नल पर नहाने चले जाएंगे और वो रोस की तरह उनके लिए चायते यार करेगी पर सुबे छोड दुबहर हो गई धूब भी उतरने लगी वो नहीं आए जैसे तैसे घंटे किसक रहे थे उसे अपमानित महसूस होता जा रहा था आखिर किस बात की सजा वो उसे दे रहे हैं उसने क्या गलती की अगर कह दिया कि बीमे के पैसे लड़कों को देने की जरूरत नहीं अचानक उसे लगा हो ना हो वो जरूर दो में से किसी एक बेटे के पास गए होंगे ये सोचकर आशा और आश्वासन के साथ साथ उसे फिर अपमान बोध हुआ लेकिन वो कुछ देर के लिए चिंता मुक्त हो गई उसने उनके दोस होमियोपैट से दोनों बेटों को तार भिजवाए कि वो बाब की पहुँच और राजी खुशी की सूचना दे इंतिसार की एक और लंबी किस्त उसके छोर पर एक के बाद एक बेटों का आकस्मिक आगमन आते ही वो उस पर बरिसने लगे कि बाबुजी कहां चले गए उसने उन्हें कहां भेज दिया अब वो उन्हें कहां ढूने हिंदुस्तान को इलाबाद यातर सुया तो नहीं जो वो एक चक्कर लगा ले माया हग का बक्का रह गई इस संभावना पर उसने विचार नहीं किया था जब बेटों ने गंगा पर नावलों से जाल डाल कर उन्हें ढूनने को कहा तो रुलाई के साथ उसका अवश क्रोध फूट पड़ा तुम लोग बच्चे होकर बाप का बुरा सोच रहे हो और वो क्यूं जाने लगे गंगा जी पर जाएं उनके दुश्मन बेटों ने घुड़क कर उसे एक कोने में बिठा दिया वो आसपास के सभी कजबों शेहरों में हो आए लेकिन कहीं सुराग नहीं मिला आखरी बार उनके पिता को गली के सबजी वाले ने देखा था पर उसकी उनसे कोई बात नहीं हुई थी इस इलाके के सब रिक्षे वालों से भी पूछा गया पर कोई उन्हें बैठा कर कहीं नहीं ले गया था बेटे पुलिस में रिपोर्ट कर आए अकबारों में रिष्टियार दे दिया इंतजार के अलावा और किया भी किया जा सकता था माया हर नए प्रयत्न पर उम्मीद लगा कर दिन काटती फिर निराश हो जाती बेटे उससे सला करना ज़रूरी नहीं समझते आपस में तै करते और चल देते गली के शैतान बच्चे उससो सुना कर कहते कालू भी गया, काका भी गये उनकी जगह पर भूत आ गये मायों को सबकी आँखों में अपने लिए धिकार ही धिकार दिखता जैसे ही बेटों के आगे मूँ खलती उसकी रुलाई फूट पड़ती बेटे जला जाते, रहने दो अम्मा, हम क्या तुमें जानते नहीं है तुम तो जुबान से चाबुक का काम लेती हो आखिर तीन हफ़ते की धौरधूप के बाद भी जब उनका कुछ पता न चला तो बेटों ने कहा कि वो जा रहे हैं, वहीं से प्रयतने करते रहेंगे वो बोले, अच्छा हो अगर माया उनमें से किसी के साथ चले पर माया ने इंकार कर दिया उसे उमीद थी कि जब भी उनका क्रोच चांत होगा वो इसी घर में आएंगे लड़कों ने जाते जाते उसके हाथ में कुछ रुपे ठूस दिया और कह गए, कि हर महिने वो कुछ न कुछ बेचते रहेंगे इसके बाद उसकी जो जिन्दगी शुरू हुई वो भयानक रूप से बियाबान थी चेहरे की हसी और आखों की चमक न जाने कब उड़ गई द्वार पर दूद वाले की सवा और कोई भी आहट कभी नहीं हुई कभी सुनने में आया कि माया के पती सादू होकर अमरनाथ में धूनी रमाए है कभी सुना वो पॉंडिचरी में स्कूल चलाते हैं कभी सुना गया वो रेल की पत्रियां लांगते हुए धोती फस जाने के कारण वहीं मारे गए बेटों ने इन अफवाहों का पीछा किया पर उनका कुछ पता न चला दुख और अखेले पन से बॉखला कर कभी माया आसपास के घरों में बातचीत करने की कोशिश करती तो पाती की किसी को समय नहीं है पडोसी ये सोचकर कि वो शायद आर्थिक कष्ट में हैं बड़े ठंडे लहजे से सहायता वहायता जैसी करने की बात करने लगते वो जंजला कर लौट आती पती के जाते ही पैसा उसके लिए वियर्थ हो गया था अंधेरा होते ही उसे लगता जैसे मकान में वो नहीं प्रेट चल फिर रहे हैं चुप रहते रहते उसे लगने लगा था कि उसकी बोलने की ताकत खत्म होती जा रही है महज जुबान की हरकत पहचानने के लिए वो रामायन खोलती लेकिन पाती की इसका अर्थ भी उसके लिए खत्म हो चुका है इससे बहतर सुबे का समय था जब अपनी सारी पस्ती के बावजूद वो इंतजार के तनाव को कुछ देर के लिए महसूस करती एक दो घंटे में सारे काम निपटा कर वो खिड़की पर आकर खड़ी होती और देर तक खड़ी रहती उसके सारे बाल पक गए थे आँखों को गली का मोड अब दिखाई नहीं देता था फिर भी उसे लगता शायद वो अगला रहागीर उसके घर आएगा या फिर अगला या फिर अगला ये थी ममता कालिया जी की मारमेक कहानी गुस्सा सुनने के लिए धन्यवाद